हेलो एवरीवन, आज है 11 september 2020। Welcome to only concept. मैं हूं प्रिया पवार, आपकी ऑनलाइन एग्जामिनेशन गाइड। ठीक है, तो गाइस आज जो हम current affairs देखने वाले हैं उसमें सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि करंट सिनेरियो में क्या-क्या चल रहा है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही ये ले-, लेक्चर होने वाले हैं, सो आपको कुछ भी प्रॉब्लम्स इसमें नहीं आएंगे। साथ ही साथ में मैं आपको बता दूंगी कि किस तरीके के क्वेश्चन ये जो current affairs है इनमें से पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला करंट अफेयर, सबसे पहला करंट अफेयर है अबाउट ICICI bank. ICICI bank ने आई स्टार्टअप 2.0 एक स्कीम शुरू की है। ठीक है, याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है कि आई स्टार्टअप 2.0 किसकी स्कीम है, तो ये स्कीम है आईसीआईसीआई बैंक की। देखिए, देश के लाखों स्टार्टअप के लिए आईसीआईसीआई बैंक ने लॉन्च की है ये सुविधा, जिसमें आप क्या कर पाएंगे, इसमें आसानी से आप बिजनेस को मैनेज कर पाएंगे। तो आप अब ये क्वेश्चन आता है कि भाई ये स्कीम क्यों, आई स्टार्टअप का मतलब क्या, तो जैसे कि बाकी प्राइवेट बैंक्स हैं उसी तरीके से आईसीआईसीआई बैंक ने भी एक स्टार्टअप के लिए करंट अकाउंट की सुविधा देने के लिए आई स्टार्टअप 2.0 लॉन्च किया है। ठीक है, मतलब आप इसमें कर देखिए, सबसे पहले अगर बिजनेस की बात करें तो मेन रहता है डे टू डे का ट्रांजैक्शन, और वो ट्रांजैक्शन सपोर्ट के लिए हमको करंट अकाउंट की ज़रूरत पड़ती है। दो टाइप के अकाउंट्स होते हैं, करंट अकाउंट, डेबिट अकाउंट, ठीक है, या सेविंग्स अकाउंट। तो करंट अकाउंट में क्या होता है, आप ट्रांजैक्शन इजीली कर पाते हैं। तो उसी सुविधा को मुहैया कराने के लिए अब आईसीआईसीआई बैंक ने आई स्टार्टअप 2.0 योजना का शुभारंभ किया है या इस योजना को लॉन्च किया है। ठीक है, तो इसमें तीन वेरिएंट की तरह, मतलब तीन तरीके के करंट अकाउंट्स जो है उसकी सुविधा दी जाएगी स्टार्टअप जो भी होंगे उनके लिए। अब आप बोलेंगे कि स्टार्टअप क्या है, स्टार्टअप आप जानते हैं उद्यमी जो होते हैं या नया बिजनेस जब आप स्टार्ट कर रहे हैं तो उस समय में आपको बिजनेस को मैनेज करने के लिए बैंक की हेल्प चाहिए होती है। तो ट्रांजैक्शंस के लिए आप करंट अकाउंट के लिए आप आई स्टार्टअप 2.0 को यूज़ कर सकते हैं, जो अब आईसीआईसीआई बैंक प्रोवाइड कर रही है। अब ये देख लीजिए, ठीक है, तो अब जो स्टार्टअप है वो डे बाय डे बढ़ते जा रहे हैं, इसीलिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो इसमें कुछ कुछ जो स्पेशल फीचर्स है या स्पेशल जो फी-, अ, अ, जो भी सुविधाएं हैं वो मुहैया कराई जाएगी। ठीक है, इस ये जो स्पेशल प्रोग्राम है इसके तहत क्या होगा ना, जो कस्टमर्स है वो तीन वेरिएंट के अकाउंट या करंट अकाउंट खोल पाएंगे। और इसमें प्रमोटर्स के लिए भी क्या होगा, प्रीमियम सर्विस, प्रीमियम सेविंग्स होंगे, जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनके लिए सैलरी अकाउंट होगा, ठीक है। और डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर के साथ में अतिरिक्त सुविधाएँ भी प्रोवाइड की जाएंगी। मतलब जैसे कि मान लीजिए कि आप, आपने कोई स्टार्टअप चालू किया है तो कोई प्रमोटर्स है जो प्रमोट कर रहा है उस बिज़नेस को, उनके लिए प्रीमियम अकाउंट, प्रीमियम सेविंग्स आप कर सकते हैं। जो आपके अंदर जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उनके लिए सैलरी अकाउंट अलग से क्रिएट कर सकते हैं। साथ ही साथ डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर के साथ में अतिरिक्त जो सर्विसेज है वो भी आपको दी जाएंगी, ठीक है। इसमें जो आई सी आई सी आई सी आई बैंक ने जब इस ऐप को लॉन्च किया, जब इस जो सुविधा है उसके बारे में जानकारी दी जब ये पोर्टल वो लॉन्च कर रहे थे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। हाँ, अब मैं आपको बता दूं, जैसे कि हमने अब ये जो करंट में न्यूज़ आया भाई आईसीआईसीआई बैंक, तो इसके साथ साथ में ही हम उसके बेसिक्स को भी कवर कर लेंगे, सो that अगर मान लीजिए आईसीआईसीआई बैंक न्यूज़ में है, है ना, और इससे रिलेटेड ज़रूरी नहीं है कि आई स्टार्टअप ही पूछे। आई स्टार्टअप 2.0 की जगह अगर मान लीजिए कि हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने आई स्टार्टअप 2 लॉन्च किया, अब आप बताइए कि भाई इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आप फंस जाएंगे ना। तो इसलिए हम बेसिक्स भी साथ में कवर कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं आईसीआईसीआई बैंक क्या है, एक मल्टीनेशनल बैंक है, मल्टीनेशनल बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती है, ठीक है। इसका रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पर है, तो भैया ये है वडोदरा गुजरात में, ठीक है, वहीं से इसकी शुरुआत हुई थी। और इसका कॉरपोरेट ऑफिस मुंबई में है, तो दो जगह से आप कंफ्यूज हो सकते हैं। रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पर है, तो रजिस्टर्ड ऑफिस है वडोदरा गुजरात में और कॉरपोरेट ऑफिस है मुंबई महाराष्ट्र में। अब इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, तो आईसीआईसीआई बैंक के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है संदीप बख्शी, ठीक है। और हेडक्वार्टर अगर पूछेगा तो भैया जो जहाँ पर कॉरपोरेट ऑफिस है ना वही हेडक्वार्टर है, तो कहाँ पर है, मुंबई में। अब इसके फाउंडर कौन थे, तो industrial credit and investment corporation इसकी फाउंडर एजेंसी है। और इसको बनाया कब गया, अब मैंने आपको बता दिया कि भाई रजिस्टर्ड ऑफिस वडोदरा में बना तो वडोदरा में होगा, तो उन्नीस सौ चौरानवे में वडोदरा में ये बना था। अब इनकी और कौन कौन सी सब्सिडरीज है, सब्सिडरीज मतलब इनके अंदर और कौन कौन सी एजेंसी काम करती है। तो आईसीआईसीआई बैंक का एक लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर में तो एक है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है। ये सब आपने एड्स में देखा होगा तो याद करने में उतनी दिक्कत आपको नहीं होगी। साथ ही साथ आईसीआईसीआई लॉम्बर्ड, आईसीआईसीआई सिक्योरिटी और, और भी ज़्यादा है, बट ये ये तीन जो है वो आप ध्यान में रखिए। चलिए अब मैं हिंदी में भी आपको बता दूं तो आईसीआईसीआई बैंक क्या है, भारत की प्रमुख बैंकिंग एवं वित्तीय सेवा संस्थान है। पूरा नाम इसका क्या है, industrial credit and investment corporation. क्या है, Industrial credit and investment corporation of India. ठीक है, तो इस तरीके से फुल फॉर्म भी हो गया। फुल फॉर्म तो कभी पूछेगा नहीं, बट ध्यान में रखने में क्या जाता है, है ना। तो भारत का ये थर्ड लार्जेस्ट बैंक है या भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक है। और मार्केट कैपिटलाइजेशन या बाज़ार कैपिटलाइजेशन की बात करें, अगर उस दृष्टि से देखें तो भारत के जो निजी क्षेत्र का यह सबसे बड़ा बैंक है। ठीक है, अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें या मार्केट में जितना कैपिटल इसका है उसके हिसाब से आईसीआईसीआई बैंक प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक है, बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है इसके बारे में जानकारी रखना। आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। हाँ, अब ये आई बहुत अच्छी बात कि देखिए उत्तराखंड आप सब जानते हैं, है ना, उत्तराखंड उत्तराखंड में अब डिजिटल लाइब्रेरी बनाई जाएगी। किसके लिए? तो संस्कृत की जो मैन्युस्क्रिप्ट होती है या संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, उसकी जो पांडुलिपि होती है उसके लिए अब डिजिटल पुस्तकालय का शुभारंभ करने जा रही है उत्तराखंड की सरकार। ठीक है, अब मेन क्या था, पहला जो काम इन्होंने किया है कि ये संस्कृत ग्राम का निर्माण करेंगे, संस्कृत विलेज का निर्माण करेंगे और संस्कृत के क्षेत्र में अच्छा जो कार्य करने वाले हैं और जो मैन्युस्क्रिप्ट का अगर कंजर्वेशन करना है तो उसके लिए बजट का भी प्रावधान करने का और डिजिटल लाइब्रेरी भी बनाने के लिए बैठक की गई थी। ठीक है, तो ये देख लीजिए, संस्कृत को आम बोलचाल की भाषा के रूप में बढ़ावा देने के लिए जो उत्तराखंड की सरकार है उन्होंने संस्कृत ग्राम बनाने के का निर्णय लिया है। साथ ही साथ संस्कृत एकेडमी जो है वो उत्तराखंड की एक लाइब्रेरी है, वहाँ पर यहाँ के जो मुख्यमंत्री जो कि आपको इमेज में दिख रहे हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, उन्होंने कहा कि जो हमारी जो संस्कृत भाषा है ना वो बाकी सारी भाषाओं की जननी है, तो उनका भी संरक्षण करना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है और इसके प्रति आपको युवाओं का रुझान भी लाने की आवश्यकता है। देखिए सरकारी जो नोटिफिकेशन आया है, जो जो गवर्नमेंट नोटिफिकेशन आया है उसमें ये बात कही गई है कि जनपद, पहले तो जनपद लेवल पर इसको क्रियान्वयन किया जाएगा, साथ ही साथ फिर ब्लॉक स्तर पर भी संस्कृत ग्राम बनाए जाएंगे। ठीक है, तो जनपद जैसे आपको पता है सबसे बड़ी इकाई होती है जिला, that is district, फिर होता है जनपद, ब्लॉक और उसके बाद आता है विलेजेस, है ना। तो उसी तरीके से सबसे पहले जनपद मतलब ब्लॉक लेवल पे होगा, ब्लॉक लेवल के बाद में फिर ग्राम स्तर पर भी संस्कृत ग्राम बनाए जाएंगे। अभी कोई भी नाम डिक्लेयर्ड नहीं है गवर्नमेंट नोटिफिकेशन में, तो आप बस इतना याद रखिए कि संस्कृत ग्राम और संस्कृत जो पांडुलिपियां हैं उनके लिए पुस्तक डिजिटल पुस्तकालय, ये दोनों का प्रावधान उत्तराखंड की सरकार करने जा रही है, उत्तराखंड में होने वाला है। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि भाई संस्कृत ग्राम और संस्कृत जो पांडुलिपियाँ हैं उनके लिए डिजिटल पुस्तकालय कहाँ या डिजिटल लाइब्रेरी कहाँ बनने वाला है, तो ये दोनों है उत्तराखंड, ऐसे आपको याद रखना है। ठीक है, अगर मैं चाहूँ तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डाल सकती हूँ, तो इस केस में क्या होता है, कन्फ्यूजन होता है। जब आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखते हैं ना तो काफ़ी हद तक कुछ कुछ जो नई नई स्कीम्स है, अगर दो अगर स्टेट में एक जैसी आ गई तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। और एमसीक्यू में ये रहता है कि हाँ भाई उत्तर प्रदेश तो नहीं था, उत्तराखंड, दोनों तो आसपास है ना, तो कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए एमसीक्यू मैं आपको ओरली बता दूंगी, पूरा थ्योरी हम डिटेल में पढ़ेंगे, सो that आपका कुछ भी स्किप ना हो। और इसी जो ये जो लेक्चर सीरीज़ मैं बता रही हूँ, अगर मेंस एग्जामिनेशन आप लिख रहे हैं किसी भी पीसीएस का, तो भाई किसी योजना के बारे में जो बताऊंगी डिटेल में, तो उसको एज it is जाकर आप लिख सकते हो, आपको स्कोर्स बहुत अच्छे मिलेंगे। ठीक है, अब जान लेते हैं भाई उत्तराखंड के बारे में थोड़ा सा डिटेल। सबसे पहले कब बना, तो सबसे पहले तो उत्तराखंड हमारा बना था 9 नवंबर 2000 को। ठीक है, और इसका कैपिटल, दो कैपिटल होते हैं उत्तराखंड के, याद रखिएगा। एक होता है गैरसैंण जो कि समर में होता है या गर्मियों के सीज़न में होता है गैरसर, गैरसैंण, और देहरादून होता है विंटर के सीज़न में। तो दो कैपिटल होते हैं उत्तराखंड के, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ की जो जुडिशियल सीट है वो कहाँ की है, तो नैनीताल की। और सबसे बड़ी जो सिटी है या सबसे बड़ा शहर है वो है देहरादून। अब जान लेते हैं यहाँ पर जो टाइप ऑफ गवर्नमेंट कौन सी है, तो स्टेट गवर्नमेंट है और गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड है। यहाँ की जो गवर्नर है वो है बेबी रानी मौर्य। कौन है? बेबी रानी मौर्य। चीफ मिनिस्टर है त्रिवेंद्र सिंह रावत, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि संस्कृत ग्राम और आ, संस्कृत मैन्युस्क्रिप्ट के लिए आ, जो डिजिटल लाइब्रेरी बनाई जा रही है, ये कॉन्सेप्ट उन्हें के उन्होंने डिक्लेयर किया। साथ ही जहाँ के चीफ जस्टिस है रवि मलिमत और स्पीकर ऑफ असेंबली है प्रेमचंद अग्रवाल। ठीक है, और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि उत्तराखंड में जो भी लेजिस्लेटिव स्ट्रक्चर है, वहाँ की विधायिका है, वो क्या है, यूनिकैमरल है भाई। वहाँ एक ही सदनीय है, यूनिकैमरल मतलब एक ही सदन है, मतलब वहाँ पर म्युनिसिपल जो काउंसिल है वो नहीं है, लेजिस्लेटिव असेंबली बस है, लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है, लेजिस्लेटिव असेंबली बस है। ठीक है, अब बात करते हैं कर्नाटका। कर्नाटका जिसके जो सीएम है उन्होंने first integrated air ambulance service start की है। ठीक है, तो अब देखते हैं इसको भी। जो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर है, ये याद रखना है कि कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर कौन है, तो बी एस येदियुरप्पा। उन्होंने मंगलवार को कंट्री की या देश की पहली इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस, देखिए एयर एम्बुलेंसेस बहुत सारी है बट एकीकृत एयर एम्बुलेंस पहली है देश की, जिसको लॉन्च किया गया है international critical air transfer team, ये याद रखना है आपको, in international critical air transfer team I C A T T, इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, ठीक है। और ये जो सिटी में हुआ उसका नाम था क्या थी, क्या नाम था, क्या थी। जो आई सी ए टी टी की जो टीम है उसमें एक इमरजेंसी मेडिकल सर्विस रहती है के एक्सपर्ट रहते हैं। साथ ही जो ख्याति है ये एविएशन टेक्नोलॉजी फर्म है, ये याद रखना आपको, ठीक है। तो इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस सर्विस जो लॉन्च की गई है उसके लिए दो इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण स्तंभ है। पहला है international critical air transfer team, दूसरा है ख्याति। तो इंटरनेशनल जो क्रिटिकल एयर ट्रांसफ़र टीम है वो एक टीम है जिसमें इमरजेंसी मेडिकल सर्विस के एक्सपर्ट होंगे और ख्याति एक एविएशन टेक्नोलॉजी का एक फर्म है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। अब कर्नाटका के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें याद कर लेते हैं। पहली चीज़, इसका एंथम क्या है? जय भारता जननीय तनुजते, ये इसका टैग टैगलाइन है कर्नाटका का। अब भाई ये बना कब? तो ये बना था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। कैपिटल सिटी है बेंगलोर, गवर्निंग बॉडी है गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका और यहाँ के गवर्नर है वजुभाई वाला। यहाँ के गवर्नर कौन है? तो वजुभाई वाला, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। चीफ मिनिस्टर है बी एस, बी एस येदियुरप्पा। यहाँ का लेजिस्लेचर बाइकैमरल है, कैमरल है, जैसे यहाँ पर असेंबली भी होगा और काउंसिल भी होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इतनी चीज़ें याद रखनी कर्नाटका के बारे में। अब आया और अच्छा, एक और अच्छी पर्सनालिटी जिनके लिए अभी नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में चेयरपर्सन की तरह इनकी नियुक्ति हुई है, तो परेश रावल जी हैं जिनको नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का चीफ बनाया गया है या नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के नए चेयरमैन बने हैं, ठीक है। जो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री है उनमें ख्याति प्राप्त है परेश रावल जी। उनकी अदाकारी की खास उन, उन्होंने एक मुकाम हासिल किया है, इसलिए जो वेटरन एक्टर है परेश रावल को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के लिए चेयरमैन नियुक्त किया गया है, ठीक है। कई उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी फिल्में की हैं जिनमें उनकी यादगार भूमिकाओं को आप संजो कर रख सकते हैं। तो जो एन एस डी है उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट में इस बात की जानकारी दी थी कि भारत के जो आदरणीय राष्ट्रपति हैं उन्होंने जो कलाकार पद्मश्री है परेश रावल जी को एन एस डी का नया चेयरमैन नियुक्त किया है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि एन एस डी या नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में जो भी नियुक्त होते हैं, ठीक है, उनको नियुक्त कौन करते हैं, तो द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो ही नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के प्रेसिडेंट को नियुक्त करते हैं। तो ये डायरेक्टली क्वेश्चन आपकी पॉलिटी में या राज्य व्यवस्था में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यह है national school of drama. So guys, आज का लेक्चर यहीं ख़त्म होता है। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। So keep studying.